तो कल रात को एक न्यूज़ ने झिझोड़ दिया और मालूम पड़ा कि एक legacy of leadership, integrity and philanthropy Ratan Tata ji हमारे बीच नहीं रहे। Ratan Tata ji most trusted iconic businessman और फिलेंथ्रोपिस्ट थे। रतन टाटा जी ने 1937 में इंडिया की धरती पर जन्म लिया और 1961 में अपने बिजनेस का परचम लहराना शुरू कर दिया। रतन टाटा जी ने इंटरनेशनल लेवल पर बहुत बड़े कार्य किए। मुझे एक इंटरव्यू याद है उनकी, जब पत्रकार ने पूछा कि आपने लैंड रोवर के साथ डील करके कोई गलती तो नहीं की, इतनी डूबी हुई कंपनी को आपने एक जहाज को अंदर, अपने अंदर समेट लिया, ये आपको तो कभी नहीं डुबो देगा। तो उनका जवाब मुझे आज भी याद है, जिसे आप सुनकर हैरान परेशान हो जाएंगे। उन्होंने बोला, firstly I take decisions and then I prove it right. So दोस्तों, जिंदगी में अकना नहीं, छकना नहीं, थकना नहीं की कहावत इन्हीं की जीवन से आई। इन्होंने टाटा को टाटा टेटले में कन्वर्ट किया, जैगुआर लैंड रोवर के साथ नेगोशिएशंस की और वाइंड अप, और अपने साथ जज्ब किया। कॉरस के साथ इन्होंने टाई अप्स किए और आज इतने बड़े बिजनेस एम्पायर को बना दिया। उन्हें मलाल था सिर्फ एक टाटा नैनो का कि वो एस्टेब्लिश नहीं कर पाए। टाटा परिवार, टाटा सन्स 65% अपना प्रॉफिट का भारत के यूथ के लिए अच्छे कार्य के लिए लगाता है। और वो अच्छे कार्य क्या हैं? देखिए, एजुकेशन पर सबसे ज़्यादा, स्वास्थ्य पर, स्वच्छ पानी पर आज तक उन्होंने बहुत सा पैसा दान में दिया। परोपकारी, इतने परोपकारी आइकॉन मिलना बहुत मुश्किल है। दोस्तों, इनके, इन्होंने स्टार्टअप बिजनेस में बहुत इन्वेस्टमेंट्स की और यूथ को बहुत मोटिवेट किया। आप देखिए कि Ola, Snapdeal, Paytm, Urban Claps, K dot fit, Lenskart, Zivame, FirstCry, car देखो, जियोमी, वन एम जी जैसी कंपनियों को कितना बड़ा बना दिया टाटा ग्रुप ने। दोस्तों, जननी जने तो भक्त जने, ये कहावत टाटा जी पर सिद्ध होती है। सो हम दुआ करते हैं कि ऐसे भक्त, देशभक्त, बिजनेस भक्त, मानवता भक्त इस धरती पर हमेशा पैदा हों, हर घर में पैदा हों। इनकी इस भक्ति को देखते हुए इन्हें 2000 में पद्मश्री के अवार्ड से नवाजा गया और 2008 में पद्म विभूषण के अवार्ड से नवाजा गया। और हमारी गुजारिश है, हम सबको गुजारिश करनी चाहिए सरकार से कि उन्हें इसी साल भारत रत्न के अवार्ड से नवाजा जाए। हमारे रतन, भारत Rattan Tata रतन। धन्यवाद।